आज एक महान करांतिकारी राजंदर नाथ लहडी जी की जैनती है आज ही के दिन 29 जून 1901 में उनका अभी उस समय का जो बंगाल होता था उस समय का बंगाल और आज जो बंगला देश में है उस पबना जी ले के एक छोटी से गाउं में हुआ कितने बड़े करांतिकारी थे हमारे करांतिकारीों के विशे में कहीं पढ़ाया नहीं जाता राजंदर लात्र लहडी का नाम आप कभी किसी पाठे पुस्तक में नहीं पढ़ेंगे राजंदर्नाथ लहडी जी जैसे अभिमन्यों को गर्ब में अपनी मा के गर्ब में वीरता के संसकार मिले वैसे ही राजंदर्नाथ लहडी जी और उनका परिवार का कितना बड़ा योगदान है आप अंदाजा लगा लिजिए कि जब वो मा के गर्ब में थे तो उस समय उनके पिताजी और उनके बड़े भाई जेल में थे अनुशिलन समीती के नाम से अनुशिलन दल के नाम से बंगाल में उन दिनों एक बहुत बड़ा क्रांती कारी दल कारे करता था और जिसका सबना था कि 1857 की करांती जो अधूरी रह गई थी उसको दुबारा से पूरा करना है 1857 की करांती बैरकपूर से प्रारंब हुई, मेरट से फैली, उसी करांती को करांती कारी आगे बढ़ाना चाहते थे 1857 की करांती के बाद अंग्रेजों ने अलगर एक्ट बनाए करांती को दबाने की कोशिश की बंगाल में यह गटनाएं, बंगाल में करांती कारी गती विधियां लगातार आगे चलती रही बंगाल से ही बंदे मांत्रम का अंकुर फुटा था, तो राजंदरनाथ लाडी जी, जब मा के पेट में थे तो उनके बड़े भाई और उनके पिता जी जेल में थे, जब नो वर्ष की अवस्था हुई तो उनके मामा जी बनारस में रहते थे, वह उनको बनारस लेकर आ गए बनारस में उन्होंने पढ़ाई शुरू की और पढ़ाई शुरू करते करते, एक और बंगाल के करांतिकारी हुए हैं, सचिंदरनाथ सान्याल जी, सचिंदरनाथ सान्याल जी की नजर, राजंदरनाथ नाडी पड़ी, उन्होंने उसकी करांतिकारी भावना को देखा, और उनको बंगवानी के नाम से उस समय एक पत्रीका निकलती थी करांतिकारी विचारों का प्रचार प्रसार करने के लिए उसका संपादक बना दिया और उस समय जो अनुशिलन समीती थी उसकी शाखा वारानसी में स्थापित की गई वो करांति बंगाल से होते होते मध्य भारत म पहुंची उस समीती का जो शस्त्र विभाग था करांतिकारी जो काम करते थे ऐसे ही वो कोई जैसे अंग्रेज और नहरू की सरकार ने वामपंथी लोगों ने उनको बनाया हुआ है कि वो तो सिल्फिर नोजमान थे वो तो मोजमस्ती के लिए लूट पाट किया करते थे ऐ प्रदेश में और उसका जो शस्त्र विभाग है उसका जो हत्यारों के रख रखाव का जो उनकी हम ये कहें कि हत्यारों की जो का जो डिपार्ट्पेंट है उसका जो प्रभारी है वो राजंदरनाथ लहरी जी को बनाया गया राजंदरनाथ लहरी जी करांतिकारी थे करांत काकोरी कांड के नाम से हम इसको कहेंगे, अंग्रेजों ने हमें उसको काकोरी कांड के नाम से पढ़ाया, हम उसको काकोरी कांड नहीं कहेंगे, क्योंकि वो सोची समझी कांड की एक बड़ी घटना थी, और उसको गोरव देना हम सब का नैतिक दाइत्तो है, तो काकोरी की कां क्रांति कारी दल की क्रांति के लिए उन्होंने परफ पंडित राम प्रशाद विस्बिल जी इत्यादी ही नहीं सोचा कि अभी तो हम केवल पिस्त往 से जो भाहर से कुछ माउजर मंगवा लेते हैं उन तो बड़ी घटना करनी है, क्रांती करनी है, तो केवल पिस्तोल से लड़ाई नहीं हो सकती, तो इसके लिए बंब बनाने की टेक्नोलोजी हमें सीखनी है, तो क्रांती कारी चाहते थे कि कि किसी भी तरह हम बंब बनाएं, बंब बनाना सीखें, उस समय ये बंब बनाना भी ब सा माइंड चाहिए और इसके लिए टेकनोलोजी मिले इसके लिए धनकी वेवस्ता चाहिए तो उस समय बम बनाना भी इतना ही मुश्किल था यह उस समय की बात है जब फस्ट वर्डवार हुआ था फस्ट वर्डवार बंदुकों की साहता से ही लड़ा गया था उसके बाद ब बम बनाने की टेकनोलोजी के लिए राजंदर नाथ लहडी जी को बंगाल में भेजा बंगाल के कुछ करांतिकारी विदेशों से बम बनाना सीख कर आये थे उनके साथ उनको बम बनाने के लिए भेज दिया गया बंगाल में वो बम बनाने के फरिक्षन कर रहे थे तो एक स बल्दी फट गया उसके धमाके से पुलिस आ गई और पुलिस ने राजन्दरनाथ लहडी जी को और उनके क्रांतिकारी साथियों को गिरफ्तार कर लिया उनके उपर मुकदमा चलाया गया उनको 10 वर्ष की सजा हुई जिसको बाद में 5 साल कर दिया गया अब वो 5 साल की सजा चलते चलते अंग्रेजों ने जब देखा कि राजंदरनाथ लहडी जैसे क्रांतिकारी यदी रहे तो हम भारत के उपर शाशम नहीं कर सकते तो उन्होंने राजंदरनाथ लहडी जी को काकोरी क्रांति वाली घटना में जिसको अंग्रेज काकोरी कांड कहते थे उसमें उनको उनुकर के उस समय उस मुकदमे में पंडित जवारलाल नहरू के सगे साले मुल्ला जगत नारहेंड सरकारी وकील की भुमिका में थे तो उन्होंने उस मुकदमे को चलाया, मुकदमे को चलाने के बाद राजंदरनाथ लहडी जी को, पंडित राम प्रशाद बिस्मिल जी को फांसी की सजा सुनाई गी अश्वाक उल्ला खां को सुनाई गी, ठाकुर रोशन सिंग को सुनाई गी तो 17 दिसंबर 1927 को उत्तर प्रदेश में एक छोटा सा जिला है, गोंडा मेरा कई बार जाना हुआ, मैंने गोंडा की उस जेल को भी नमन किया है उस फांसी घर को नमन किया है, जहां राजंदरनाथ लाडी जी को फांसी दी गई और जब उनको फांसी के तक्ते पर ले जाया गया, तो उन्होंने ये कहा कि मैं मर नहीं रहा हूँ बलकि मैं भारत को आजाद करवाने के लिए पुनर जनम ले रहा हूँ पंडित राम परशाद, बिस्मिल अस्वाक उल्ला खां, सबका क्या मानना था कि हम भारत को आजाद करवाने के लिए दुबारा जनम लेंगे, हमें मुक्ती या मुक्ष नहीं चाहिए ये तो हमारे कपड़े हैं, इसको हम बदल रहे हैं तो हस्ते हस्ते फासी के फंदे पर राजंदरनात लहरी चूल गए और आज भी गोंडा में आज भी लहरी दिवस के नाम से उनके नाम पर मेला आयुजित किया जाता है उनके दिवस मनाए जाते हैं, आपके आसपास भी यदि कोई करांतिकारी हुआ है आपके आसपास भी किसी ने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ते लड़ते अपनी शहादत दी है तो आप भी उसकी समर्ती में कोई कारिक मायुजित कीजिए, कोई शोभा यात्रा निकालिए उनकी कोई प्रतीमा स्थापित कीजिए, उनकी जहनती को याद करते वे प्रैस विज्यप्ती दीजिए, प्रैस कॉन्फरेंस कीजिए उनके लिए किसी विद्याले में, छोटे विद्याले महाविद्याले में, बच्चों को उनकी जीवनी के बारे में बताईए तो हम अपने उन भूले विसरे करांतिकारियों को याद करें, उनको स्मर्ण करें, जिनकी बदोलत हम आजादी की हवा में सांस ले रहे हैं, जिनोंने इस भारत को अखंड भारत बनाया, जिनोंने इस भारत से अंग्रेजों से रक्षा की, तो उस राजंदरनाथ लहरी जी को हम नमन करते हैं आपको यदि अच्छा लगा हो तो आज जो करांते कारी की जीवनी राजंदर राथ लाड़ी जी की है इसको शेयर करें इसको अपनी भाषा में दूसरे लोगों तक जरूर पहुंचाए भारत माता की जाए वंदे माता